वेरे वेरे वेल्कम टो अल साथ युए एक्जाम फाइट नुमरण पर आप सभी का हर्दिक स्वागत है मद्य पर्देश असिस्टन प्रफेसर एक्जाम दोजार चोबिस के क्लासे में स्वागत है जिसका कि एक्जाम डेट साबका 3 मार्च दोजार चोबिस है और हम दोग पर पर परिफेसर करें पर पर हमारा क्या है मद्य पर्देश जी के आई सीटी एड करेंटे पैस यह तीन सेगमेंट है पर पर वन में तो हम लोग अभी देखने वाद है आई सीटी सेक्सन को देखेंगे ICT मिन्स होगया सूचनायों क्सान चार प्रुद्यों कि एक बहुत ही मत्पूर्ण करी Computer Technology के बारे में द्यान जानेंगे और Computer Technology से जुड़े हुए एक Practice State को Solve करेंगे और वह Practice State का से Trending MCQ होगा बिल्कुल ट्रेंडिंग और यहां से आपको प्रसंद सीधे एक्जाम में लड़ने वाला है चलिए Start करते हैं और इस MCQ के State को Solve करते हैं सबसे पहला Menu में डैस की सूची होती है Menu में किसकी सूची होती है Computer का Menu होता है उसमें सूची होती किस चीज़ की Data, Object, Report या Command तो Computer में जो शूची होती है और जो Menu होती है उसमें उसी स्थम्सक्राइब कमांड देते हैं तो वहाँ पर कह सकते है कि Command वहाँ पर क्या होता है Command दिया जाता है तो आपका D No. बन्रा राइट अंसर D No. Computer में क्या देते हैं तो Command तो D No. राइट अंसर हो जाएगा इसमें कौन सा Computer Hardware नहीं है कौन सा Computer Hardware नहीं है आपसे पूछा जा रहा है कौन सा Computer Hardware नहीं है माउस, प्रिंटर, मोनिटर या एक्सेल माउस हार्डवेर है प्रिंटर भी हार्डवेर है मोनिटर भी हार्डवेर है जबकि एक्सेल आपका Software है तो इसलिए कौन सा Hardware नहीं यह पूछा जा रहा है तो राइट अंसर क्या जागा यहां भी राइट अंसर D No. हो जाएगा कि लागे बढ़ते हैं एक Digital घड़ी में किस प्रकार का Computer हो सकता है जो Digital घड़ी होता है वहां पर Automatic Time Change होता है तो वहां पर भी Computer लगा होता है उस Computer में किस प्रकार Computer है Man Frame Computer, Super Computer, Notebook Computer या Embedded Computer तो Digital घड़ी में सात्यों Embedded Computer लगता है Embedded Computer लगता है अगला है HTML का विस्तित रूप क्या है यानि HTML का Full Form क्या है इस से लेटे Classes को हमने किया भी है वहां पर इमने बताया भी था इसके Full Form को HTML का Full Form क्या जाता है H से Hyper T से Text M से Markup L से Language तो Hyper Text Markup Language कहां पर है यहां पर Hyper Text Markup Language तो B No. आपका Right Answer बन रहा है चले Question 5 क्यों बढ़ते हैं 1024 किलो बाइट बराबर होता है यह देश्तित किलो बाइट किसके बराबर होता है 1 Megabyte, 1 Gigabyte, 10 Kilobyte यह 1024 Byte तो 1024 किलो बाइट एक Megabyte के बराबर होता है यह निमर आपका Answer है Right निमर में कौन सा चचरिय प्रोग्रामिंग कंप्यूटर लेंग्वेज है कोबोल प्रोग्रामिंग लेंग्वेज कंप्यूटर है पास्कल या भी प्रोग्रामिंग कंप्यूटर लेंग्वेज है बैसिक भी प्रोग्रामिंग कंप्यूटर लेंग्वेज है यानि आपका क्या हो जाका option D सभी यानि कोबोल पास्कल और बैसिक यह जो तीनों है तीनों आपका उच अस्तरिय प्रोग्राम में computer language है लागे बढ़ते हैं एक byte में होते हैं यानी एक byte में कितने bit होते हैं एक byte में 8 bit होते हैं 8 कहां पर है the number आपका इडिन्स रोज़ागा स्कीरे और कुछ देखना ही नहीं है एक byte में 8 bit होते हैं याद रखिएगा निमलगित में से कोन सी computer language नहीं है computer language नहींiच नहीं यहां पूछा जा रहा है language नहीं है तो basic computer language है c++ भी computer language है यहां double he is triple लेकिन डवल प्रस होगा. है तो आपका basic भी computer language है C++ भी है और Java भी computer language कंप्योटर लेंव्वीज़ नहीं है तो आपका D Number right answer अंसर ऊप्याटील होगा computer language नहीं है पूछा जा रहा है इसलिए D Pentłam樣s computer language नहीं है Q9 भारतिया शूपर कंपिटर का जनक कौण करता है ? तो भारत में जो सूपर कंपिटर का जनक कोन करता है ? आपका विजय भाठकर को भारतिय सूपर कम्पीटर का जनक कहा जाता है आगे बढ़ते हैं नियून्तम मेमोरी की साइज है यहाँ पर जो मेमोरी की साइज दी गई है इसमें नियून्तम कौन सा है नियून्तम मेमोरी की साइज की इकाई यानि मेमोरी को जनापने की नियून् किलो बाइट मेगाबाइट गीगागाइट या सभी नीुनितम मेमोरी साइज की एकाई तो किलो बाइट के भी हैंा के भी सबसे छोटी इकाई है उप्शन के लुदिए पर क्या चांगा ऑप्शन के साथ के भी एंडमर आइटन्स है चला आगे बढ़ते हैं कंप्यूटर प्रोग्राम्स के एडर्स को क्या कहते हैं कंप्यूटर प्रोग्राम में जो एडर्स आता है उसको क्या कहते हैं जिसके चलते आपका फाइल स्लो हो जाता है या सिस्टम अच्छा से काम नहीं करता है एडर्स आ जाता है तो उस एडर्स को कंप्यूटर के लेंग तो क्या बोलते हम लोग बक्स के लिए अगर बढ़ते हैं अगला है कम्पीटर के दिमाग के रूप में कौन जना जाता है कम्पीटर के दिमाग के रूप में कौन जना जाता है तो कम्पीटर के दिमाग के रूप में कौन जना जाता है CPU, Control Unit, Alu या Monitor, तो Computer के दिमाग के रूप में जना जाता है हमारा CPU, CPU जना जाता है Computer का दिमाग के रूप में, Controlling Processing Unit है ना CPU, यह नमर आपका अडाटेंसर होगा, तो यह 12 आपका ICT और Computer Technology Related प्रस्न था, जिसका कि हम लोगों ने solve किया आपको एंसर भी बता दिया, उमीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए काफी फाइदे मन रहेगा, ऐसे ही Classes आप भी चाहते हैं, ऐसे Classes आपको भी मिलती रहें और MP, GK, ICT या Current Interface, सेग्मेंट का यहां पर Classes चल रही है, Paper One के लिए, तो आपको भी लगता है, यह हम Paper One में ज्यादा अच्छा स्कूर करें, और Paper One में 40 प्लस स्कूर करें, तो आप हमारे साथ जूड़कर विल्कुल Free में Paper One की Complete त्यारी कर सकते हैं, और वो भी without any fee, विल्कुल Free, Paper One में आप MP, GK को भी पढ़ेंगे, MP, GK की लगभख Classes हो चुकी है, Current Interface की Complete है Classes, Current Interface हम लोगों ने June 2023, December 2030 के Current Interface को कर लिया है, इसी Current Interface से आएगा उसके आगे और अभी नहीं आगया, क्योंकि आपका एक्जाम साथ जो 28 January को था तो पेपर आपका पहले ही छप चुका है, अभी नए Current Interface और आगे वाले एड़ नहीं होने, तो Current Interface आपका June से लेकर December 6 months करना था, जो कि Current Interface यहाँ पर करा दिया गया है, आप हमारे playlist में जाके उस Current Interface को भी देख सकते हैं, वह Complete MPGK भी लगवख 70% सिलेबस Complete है, अब आपका ICT अभी चल रहा है, ICT भी हम लोग 100% बहुत जल्द Complete कर लेंगे, और इस प्रकार आपका MPGK पेपर 1 पूरी तरह Complete Preparation यहाँ पर कराई जा रही है, आप भी चाहते हैं MPGK पेपर 1 की Complete त्यारी करें, तो हमारे साथ जूल क Complete पूरे सिलेबस की त्यारी कर सकते हैं, और एक्जाम में अच्छा से अच्छा score कर सकते हैं, 40 प्लस आपका score आएगा, इसकी पूरी गारंटी रहेगी, अगर आप Classes को अच्छे से करते हैं तो, और Classes को जोईन करने के लिए आपको करना है क्या, क्यानल को सब्स्राइब कर करना है, बिल आइकों को प्रिस करके All the button को क्लिक करना है, ताकि आने वोले Classes के वीडियो को अप्लोड होते हैं, आपको नोटिफिकर मिल सकें, और आप Classes देख सकें, Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with the exam fighter no.1